नमस्कार दोसो आप सबी का हमारे चैनल पर खिर से स्वागत हैं दोसो देख रहे हैं आप कितनी सुन्दर मिठाई लग रही हैं ये है दोस्तो पनीर रोल काजू रोल भी हमने बना लिए बादाम रोल भी हमने बना लिए आज हम बनाएंगे पनीर रोल दोस्तो बनाना बहुत असान है और बहुत कम खर्चे पर आपकी घर में महंगी मिठाई बन जाएगी तो चलिए बनाते हैं आज की मिठाई पनीर रोल पनीर रोल बनाने के लिए definite सी बात है हमें पनीर चाहिए होगा पनीर दोस्तो हमने 50 ग्राम लिया है 50 ग्राम पनीर से ही हम ये मिठाई बनाएंग मैंने पनीर लिया है 50 ग्राम और इसे ग्रेट कर लेते हैं अच्छे से कद्दू कस कर ले अच्छे से इसको कद्दू कस करके या फिर हाथ से ही आप इसको मसल सकते हैं ये मैंने कद्दू कस कर लिया है और कद्दू कस करने के बाद भी मैं इसे हाथ से मसलूंगी क्योंकि मै इसका मुलायम सा डो त्यार करना है इस तरीके से आप हथेली से ऐसे मल सकते हैं जैसे कि मैं इसको महीम सा बना दूंगी बिल्कुल महीम सा हमने इसका डो त्यार करना है आप भी ऐसी करिए जैसे मैं कर रही हूँ अगर दोस्तों आपने ये मिठाई जादा मातरा में बनानी है तो उसी हिसाफ से आप थोड़ा थोड़ा जादा material लेते जाएं तो इस तरीके से मैं पनीर को mash कर रही हूँ इस तरीके से ये बिल्कुल महीम सा बन जाना चाहिए क्योंकि जितना ये महीम बनेगा, soft बनेगा उतनी ही हमारी मिठाई बहुत ही बढ़िया बनेगी तो इस तरीके से आपने पनीर को कर लेना है mash उंगलियों से दबा दबा कर इसको करने में बहुत ही मजा आता है आप एक बार करके देखना इसको दोस्तो हमने पनीर के मलाई लड़ू भी बना रखे हैं आप वीडियो को जाकर देख सकते हैं इसक्रिप्शन बोक्स में आपको लिंक मिल जाएगा उस वीडियो का इस तरीके से आप दोस्तो मसल ने पनीर को बहुत ही सोफ्ट सा आपने डो त्यार कर लेना है ये देखे दोस्तो मेरा ये सोफ्ट सा डो त्यार हो गया है और इसे रख देते हैं अब साइड क्योंकि अगला प्रोसेस शुरू करते हैं अब चलते हैं अपने नेक्स टेप पर हमने लिया है एक मिक्सी का जार मिक्सी के जार में सबसे पहले हम डालेंगे ये है दोस्तो कोकोनेट पाउडर अगर आपके पास कोकोनेट पाउडर नहीं है तो जो वो नारियल के सुके हुए गोले होते हैं उसका जो उपर से छिलका होता है वो उतार के चाकू से उसको ग्रेट करके उसका बुरादा भी आप ले सकते हैं अगर आपके पास नारियल का बुरादा ना हो दोस्तो इस तरीके से मैंने नारियल का बुरादा लिया है एक कप, आप घर का कोई भी कप कुटोरी सेट कर ले, उसे से आज हम ये सारा मिटीरियल डालेंगे, तो मैंने डाल लिया है नारियल का बुरादा, अब मैं यहाँ डालूंगी दोस्तो, दस काजू, ये मैंने दस जो डाल दिये हैं अब मैं 10 ही बादाम लूँगी बादाम हमारी बोड़ी के लिए बहुत ही helpful है दिमाग तेज करने में काफी help करते हैं बादाम और बोड़ी की immunity भी बढ़ जाती है इनको खाने के बाद अब दोस्तों बादाम तो मैंने डाल लिये हैं अब इसमें डालेंगे हम 10 पिस्ता मैंने ये तीनों चीजे 10 दस ली हैं आप quantity बढ़ा भी सकते हैं अगर आपने ये ज़्यादा मातरा में बनानी हैं 10 मैंने पिस्ता लिया है और एक चमच या आधा चमच इलाइची पाउडर डालेंगे अगर आपको इलाइची का फ्लेवर पसंद नहीं है तो इ यहाँ पर food color ले रही हूँ तो इस तरीके से आपने इसको powder सा बना लेना है सारची जों का आपने powder fine सा powder बनाना है mixi में तो इस तरीके से मैंने powder तो बना लिया है अब दोस्तों इसको भी हम चान कर लेंगे क्योंकि एक आधपीस रही जाता है पीछे से तो हम इसको चान के चान के यह हमारा fine सा powder हमें मिल जाएगा सारी जगह से आप उतार ले धकन वगरा से ताकि हमारा कुछ भी material waste ना हो तो इस तरीके से आपने यह चान लेना है चलनी से चान सकते हैं और चम्मच इसमें चला चला के अच्छे से यह चान जाएगा बाकी जो इसमें बचेगा material उ अगर ज्यादा बचता है अगर थोड़ा बचता है तो उसे किसी सबजी में प्रियोग कर सकते हैं आप सबजी की gravy बनाने में यूज कर सकते हैं इसको waste बिल्कुल भी ना जाने दें या तो दुबारा इसको grind कर ले या फिर आप इसको सबजी में डाल सकते हैं पूरा यूज पाउडर को अच्छे से, ताकि सारी चीजे आपस में मिल जाए अब चलते हैं दोस्तों गैस पर, गैस पर रख देना है आपने एक पैन इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा पानी और अब एक कप जो मैंने कप लिया था नारियल के बुरादे में उतना ही कप आपने दूद लेन है आप घर का कोई बी सैट कर सकते हैं बरतन उसी हिसाब से आप सारा समान लीजिए तो मैंने दूद डाल लिया है इसको अच्छे से आपने गरम कर लेना है और इसी में से दोस्तों आप थोड़ा सा दूद निकाल सकते हैं एक कटोरी में और उसमें थोड़ा सा केसर भी हो कर डालेंगे केसर से दोस्तों बहुत ही बढ़िया मिठाई बनेगी आपकी इसमें से थोड़ा दूद रख सकते हैं या पहले ही कटोरी में दूद डाल कर गरम दूद उसमें केसर डाल सकते हैं ताकि हमारा अच्छे से कलर उसमें आ जाए जितनी देर आपका केसर रहेगा मीठा करने के लिए हम चीनी डालेंगे वही कप जो हमने दूद मे लिया था नारियल के बुरादे मे लिया था वही कप हम लेंगे लेकिन वो आधा कप लेंगे हम चीनी का मतले जितना दूद लिया है उससे आधी हम चीनी लेंगे आप चाहे तो मीठे को कम जादा अपने हि गी जो देसी गी हम डाल रहे हैं इससे एक तो आपकी जो रोल है वो घाड़े बनेंगे अच्छे से बनेंगे और उनमे चमक भी आएगी इसलिए हम घी डाल रहे हैं घी का डालना बिलकुल ऑप्षनल है आप चाहे तो डाले नहीं तो ना डाले तो इस तरीके से हमने घी भी इसमें डाल लेना है दूद में दोस्तो जो केसर होता है न हमारी बोड़ी के लिए बहुत ही बढ़िया है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिने केसर के बेनिफिट का पता ही नहीं जितना ये महंगा होता है उतना ही हमारी बोड़ी के लिए बहुत ही बढ़िया होता है और हमारी तुस तरीखे से दोस्तो आपने केसर ढाल लेना है इसमें, अब हम ढालेंगे जो जो हमने मेश किया था पनीर वो ढाल लेते हैं, मैंने ढाल लिया है, और इसको अच्छे से मिक्स करना भी नहीं रहना चाहिए, आप चाहे तो मैशर की साहता से इसे मैश कर सकते हैं या फिर जैसे ही गरम होता जाएगा आप ये सारा अच्छे से मिक्स हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर आप गैस बंद कर सकते हैं गैस बंद करके आप पनीर मिला सकते हैं इसमें अगर आपको ज़्यादा देर लगने वाली है इसको मेश करने में तो इस्तरीके से दोस्तो मेरा पनीर भी मेश हो चुका है बाकि जो थोड़ा बहुत है यह भी मेश होता जाएगा जैसे जैसे हम बनाते जाएंगे इसको तो आगे हम इसमें डालेंगे दोस्तों, ये है milk powder, आप milk powder को इवी company का ले सकते हैं, तो milk powder मैंने लिया है, dairy widener milk powder मैंने लिया है, एक cup, जितना मैंने दूद लिया था, बस मैं एक ही cup से measurement कर रही हूँ, वही cup मैंने दूद लिया है, milk powder, इसे थोड़ा थोड़ा करके हम डालें थोड़ा थोड़ा करके अगर आप डालेंगे, दोस्तों इसको मिलाते जाएं, अच्छे से mix करने के बाद, आप इसमें डालेंगे, जो हमने बादाम, काजू, और coconut बुरादे का जो powder बनाया था ना, वो डाल लेते हैं, ये भी आपने थोड़ा थोड़ा करके डाल लेना है उसे mix करते जाएं, या एक साथ भी आप mix करेंगे तब भी ये lumps बगार इसमें नहीं पड़ेंगे, तो आपने बड़ी सावधानी से mix करना है, lumps नहीं रहने चाहिए इसमें, इस बात का आप ध्यान रखे, दोस्तों जैसे जैसे आप इसे पकाओगे ना, तो ये थोड़ा सा गाड़ा होता जाएगा इस तरीके से, और याद रखे दोस्तों इसको आपने low to medium flame पर ही पकाना है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा इसके नीचे flame कर देंगे, तो इसका जलने का डर रहेगा, और एक दम से ये perfect मिठाई नहीं बनेगी, तो इस तरीके से दोस्तों आपने इ अच्छे बनेंगे, बस घी डालने से क्या होगा, आपकी ये मुलायम बनेंगे और शाइनिंग आएगी इसमें, और अगर देसी घी हम किसी भी मिठाई में डाल लेते हैं, तो इसका टेस्ट तो थोड़ा बढ़ता ही है, तो इस तरीके से आपने सारी चीजे मिक्स करनी हैं अच्छे से इसको पकाते जाएं, लो टू मीडियम फ्लेम पर ही, ज्यादा फ्लेम बिलकुल भी ना करें, पूरी रेसीपी में, शुरू में आप थोड़ी हाई रख सकते हैं फ्लेम जब हम दूद को बाल रहे हैं, चीनी को मेल्ट कर रहे हैं, उसके बाद से आप फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखें, तो इस तरीके से मेरा ये फाइन सा डो बनकर त्यार हो गया है, ये मिठाई दोस्तों आपकी 10 मिनिट के अंदर अंदर बन जाएगी, ज्यादा टाइम भी आपको नहीं लगेगा इसको बनाने में, तो ये लिजी दोस्तों मेरा ये फाइन सा डो बनकर त्यार है, इस तरीके से, इसकी पहचान क्या है कि हमारे रोल सही से बनेंगे, देखिए जैसे मैं इसको चला रही हूँ, ये नीचे नहीं चिपकरा, बड़ी ही अच्छी तरीके से ये इकठा होता जा रहा है, इस तरीके से आपने इसको इकठा सा कर लेना है, तो ये लिजे दोस्तों मेरा फाइन सा डो बनकर इसका त्यार है अब ये रोल बनाने के लिए परफेक्ट है तो अब गैस कर देते हैं बंद और इसको पैन में फैला देते हैं या फिर अलगा प्लेट वगरा में भी से निकाल सकते हैं ताकि जल्दी से ये ठंडा हो जाए बस हमें इ और या तो इसे हाथ पर रोल कर ले इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेके शेफ सी बना के और या फिर हम दूसरा तरीका आपको बताएंगे ये देखिए दोस्तों मैंने हाथ पर ये रोल बना लिया है छोटे बनाएं बड़े बनाएं आपकी मरजी है जैसे दे ले अच्छे से जैसे रोल होते हैं उस तरीके से आप कर लें तो ये लिजिए दोस्तों इसी तरीके से मैंने सारे रोल बना लिये हैं एक एक बना सकते हैं या फिर इसको फैला कर इस तरीके से काट कर अपने रोल बना लें यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक बात बतान दूसरा तरीका या फिर आप इसमें थोड़ा सा नारियल का बुरादा डाल सकते हैं उससे भी आपका ये थोड़ा सा टाइट हो जाएगा रोल बनाने में आपको हेल्प हो जाएगी तो इस तरीके से दोस्तों देखे मेरे सारे रोल बन कर त्यार है हास से आपने इसके शेप भी कर लेनी है इस तरीके से अब इसमें क्या करेंगे थोड़ा से सजा देते हैं चांदी का वर्क ले ले ये सिल्वर वर्क और इसको लगाते हैं अपने रोल पर और ये लिजिए दोस्तों मेरे रोल त्यार है इस पर लगाते हो ये थोड़ी सी दिक्कत आती है रोल पे क्य अगर लगाएं तो असली वाला लगाएं तो इस तरीके से दोस्तों मेरी बर्फी बनकर त्यार हैं त्यार हैं हमारे रोल कोई भी महमान आपके घर आ जाए तो आप बजार से लाने की बजाए आप घर में ही इस रोल को त्यार कर सकते हैं और अगर इस तरीके से आप रोल बना सकते हैं किसी त्योहार पे बना सकते हैं या घर में बना कर रख सकते हैं महमानों को दे सकते हैं तो दोस्तों आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी और कब आप इसे बना रहे हैं रेसीपी को आप मेरे साथ शेयर जरूर करें तो दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी तो